Hardy's Ramanujan number. जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इसी नंबर के ऊपर बात करेंगे, one seven to nine. इसी को कहते हैं हम Hardy's Ramanujan number. ये नंबर दिखने में बहुत सिंपल और ऑर्डिनरी है, लेकिन अगर आप इसके पीछे की डिस्कवरी की कहानी देखें तब आप समझेंगे कि ये नंबर कितना खास है। इस नंबर को हम taxicab number के नाम से भी जानते हैं। taxicab, क्या इसका रिलेशन टैक्सी से है? तो आइए इसकी डिस्कवरी की कहानी को समझते हैं। हार्डी और Ramanujan दोनों ही ग्रेट मैथमेटिशियन थे। दोनों को नंबर्स के ऊपर बात करना बहुत अच्छा लगता था। एक बार क्या हुआ कि Ramanujan की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और उनका इलाज पुतनी में चल रहा था, जो कि लंदन में है। तो हार्डी ने सोचा मुझे जाकर उनसे मिलना चाहिए। तो उन्होंने टैक्सी पकड़ी और उसमें बैठ गए। अब हार्डी की ये आदत थी कि वो जिस भी टैक्सी में बैठते थे उसका नंबर नोट करते थे और उसको समझते थे। अब इस टैक्सी का नंबर था वन सेवन टू नाइन। उन्होंने इस नंबर को देखा, लेकिन उनको तो ये नंबर बहुत ही अनइम्पोर्टेंट और ऑर्डिनरी सा नज़र आया। फिर वो Ramanujan के पास पहुंचे। उन्होंने पूछा, अब तुम ठीक हो पहले से? तो Ramanujan ने कहा हाँ। फिर हार्डी ने उनसे इसी नंबर के ऊपर बात की और बताया कि ये नंबर कितना अनइम्पोर्टेंट और बोरिंग है। तो फिर Ramanujan ने जवाब दिया, नो हार्डी, ये नंबर अनइम्पोर्टेंट बिल्कुल नहीं है, बल्कि ये नंबर बहुत ही खास है। तो हार्डी ने सोचा इसमें ऐसा क्या खास है। तब Ramanujan ने बताया कि ये जो नंबर है वन सेवन टू नाइन, ये दुनिया का पहला ऐसा नंबर है जिसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं ऐसा sum of two positive cubes. यानी आसान भाषा में समझें तो हम इसको दो तरीके से लिख सकते हैं। पहला तरीका ये है, हम लिख दें इसको ट्वेल्व का क्यूब प्लस वन का क्यूब। दूसरा तरीका है हम इसको लिख दें टेन का क्यूब प्लस नाइन का क्यूब। यानी एक ही नंबर को हमने लिख दिया दो तरीके से क्यूब के फॉर्म में। ये सबसे छोटा ऐसा नंबर है। इसके बाद एक नंबर और आता है फोर वन जीरो फोर, उसको भी हम दो तरीके से लिख सकते हैं, सिक्सटीन क्यूब प्लस टू का क्यूब, फिफ्टीन क्यूब प्लस नाइन का क्यूब। लेकिन सबसे छोटा है वन सेवन टू नाइन। इसी नंबर को हम taxicab number भी कहने लगे, क्योंकि इसकी डिस्कवरी टैक्सी से ही तो हुई है। आज तक हम केवल छः taxicab number पता लगा पाए हैं और आप ये जो नंबर दिख रहे हैं ये सिक्स्थ taxicab number है। और हम उम्मीद करते हैं कि आगे चल के हमको और taxicab number देखने को मिलेंगे। Thank you.